आज का टॉपिक है रेनली रेनली नाम से पता चलता है इस प्लांट को बरसाथ कितना पसंद है ये है तो एक पिरेनियल ब्लांट बट पंचेस में फ्लावर ये मौनसून में ही प्रड्यूस करता है मौनसून के शावर इसमें पढ़ते ही मैजिक की तरह ये पूरा प्लांट फ्लावर से भर जाता है इस प्लांट को हम फेरी लिली जेफर लिली नाम से भी पहचानते हैं मेंली वाइट येलो और पिंक कलर में पाय जाते हैं लेकिन कुछ हाइब्रिड वाराइटी में ये दू उमिडिटी बहुत पसंद है इस सान लविंग प्लांट को आफ्टरनून की हर्ष सनलाइट से जरूर बचा के रखिए इसके फ्लावर खिलने के बाद तीन-चार दीन तक खिले रहते हैं इसका फोली एज एवर ग्रीन और ग्राफी है इस प्लांट को पॉट में एक साथ क् किल हो गया इसे लिए मैं आज इसको reper करोंगी रिपोर्ट करने के लिए मिठी में वही लूंगी जो मैं दूसरे प्लान्ट के लिए यूस करते हूं जिसमें है एक हिस्सा गार्डन सो एक हिस्सा वरमी कंपोस्ट और एक हिस्सा सेंट इसको slightly acidic soil पसंद है इस plant को बरसाथ की पानी तो पसंद है लेकिन soil में जमे हुए पानी बिलकुल पसंद नहीं है इसलिए इसका मिट्टी well rent होना बहुत ही ज़रूरी है ये एक hardy low maintenance plant है जिसको fertilizer की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता ये plant को अगर आप बड़े pot में लगाएंगे तो अपने आप ही कुछी दिन में ये पुरा pot को fill कर देता है pot में जब भी आप रेंडिली का bulps लगाएं तो closely लगाएं because they prefer to be being crowded मिट्टी से pot को भर देने के बाद उसमें अच्छी तरह से पानी देना बहुत ज़रूरी है इसमें paste की और fungus की ज़्यादा infestation नहीं होता है फिर भी आपको regular interval में इसमें pesticide और fungicide apply करना चाहिए रिपोर्टिंग करने के बाद इसको एक shady area में 2-3 दिन तक रखके फिर इसको sunlight की नीचे रख दीजिए तो देर मत कीजिए इसी बरसात में अपनी garden में rain really को add कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई झाले में अपनीजाप बसो िए दो देर तक रखके लिए रखके लिए जाए झाल झाल